स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi 7 या फिर किसी भी Redmi mobile में आप सिम सेटिंग्स कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना। चलिए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग्स पे, उसके बाद में आपको SIM card and mobile network पे क्लिक करना है। अभी दोस्तों देखिए यहाँ पे अपना सिम सेटिंग्स करने के लिए सबसे पहले तो देखिए आपको यहाँ पे एक मोबाइल डाटा का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। ये हो गया आपका मोबाइल डाटा डुअल फोर जी। यहाँ पे अभी आ, क्या होता है कि दोस्तों यदि आप इसे ऑफ रखते हो तो सिर्फ फोर जी एक ही मोबाइल में एक ही नंबर में आपका काम करेगा, इसे आपको ऑन कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे यदि आप आपका जो सेकेंड सिम है, सेकेंड सिम में भी आप कॉल करते वक्त भी इंटरनेट चलाना चाहते हैं तो इसे आप ऑन रखिएगा, ठीक है, ये आपको ऑन रखना है। उसके बाद में सेट डाटा प्लान वगैरह आप यहाँ पे चेक करते हैं तो डाटा यूसेज, यहाँ पे डाटा प्लान, डाटा यूसेज आपको यहाँ पे कंप्लीट सेटिंग करने का ऑप्शन मिलता है। तो चलिए हम बैक चलते हैं और यहाँ पे डाटा रोमिंग पे आप क्लिक करते हैं तो आप यदि अपने स्टेट से दूसरे स्टेट में चले जाते हैं तो डाटा रोमिंग जो है आप इसे ऑलवेज में रख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे अभी हम बैक चले जाते हैं और यहाँ पे default setting, dialled, not set, internet वगैरह दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए अभी हम जो है अपने सिम में क्लिक करते हैं, जो भी हमारा सिम कार्ड है। अभी दोस्तों यहाँ पे वोल्टी ई जो है ये एनेबल है, ये हमेशा एनेबल ही होना चाहिए, ठीक है। ये एनेबल नहीं होगा तो दोस्तों आपका कॉल्स वगैरह में आपको दिक्कत आ सकता है, ठीक है। ये वीडियो और वॉइस कॉल में आपका इम्प्रूवमेंट आपको देता है। तो दोस्तों कभी-कभी आपका सपोज यहाँ पे मोबाइल का नेटवर्क वगैरह शो नहीं कर रहा है, तब आपको प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप में जाके यहाँ पे प्रीफर एल टी ई कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों बैक आना है, अब बैक आना है हमें। और दोस्तों आ, कोई भी आपका नेटवर्क इशू आपको आता है सिम कार्ड में या फिर नेटवर्क में प्रॉब्लम आता है, तब आपको सेटिंग में आके यहाँ पे मोर पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको एक बहुत ही बढ़िया फीचर मिलता है। शायद ये आ, हर रेडमी मोबाइल में तो ना हो, लेकिन यदि आपके मोबाइल में है तो आपको यहाँ पे नेटवर्क सेटिंग रीसेट पे जाके आप यहाँ पे सिम को रीसेट कर सकते हैं, ठीक है। सिम को रीसेट कर सकते हैं, ब्लूटूथ को रीसेट कर सकते हैं, मोबाइल डाटा, वाईफाई। तो यहाँ पे रीसेट सेटिंग आप करते हैं तो कंप्लीट आपका सेटिंग रीसेट हो जाएगा यहाँ पे पासवर्ड भरने के बाद। तो दोस्तों ये कंप्लीट आप जो है अपने सिम्स को मैनेज कर सकते हैं अपने मोबाइल में। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.